इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. ब्रो जेड एक्स एलेस प्लस एक्स पेक्टोरांट का इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है. यह नाक, श्वासनली और फेफडों में बलगम को पतला करता है, जिससे खांसी को बाहर निकालना आसान हो जाता है. यह ठंड़क की अनुभूती भी पैदा करता है और गले की मामूली जलन से राहत देता है. ब्रो जेडेक्स एलेस प्लस एक्स पैक्टोरांट भूजन के साथ या उसके बिना खुराक और अवधी में लिया जाता है जैसा कि डॉक्टर ने सलाह दी है. आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रती कैसी प्रतिक्रिया करते हैं. आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है. यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है. अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं. सबसे आम दुश प्रभाव मतली, अपच, सूजन, उल्टी, दस्थ, पेटदद, सिर्दद, पसीना, त्वचा पर लाल चिकते, कपकंपी और हृदय गती में वृद्धी हैं. इनमें से अधिकान शस्थाई हैं और आम तोर पर समय के साथ हल हो जाती हैं. अपने चिकित्सक से सीधे संपर्ख करें यदि आप इनमें से किसी भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं. यह दवा भी नींद का कारण बन सकती है. इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है. तब तक गारी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान देने की आवशक्ता हो. इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे नींद खराब हो सकती है. कभी भी स्वध दवा का समर्थन न करें या किसी अन्य व्यक्ति को अपनी दवा की सलाहा न दें. इस दवा को लेते समय परियाप्त मातरा में तरल पदार्थ लेना फायदे मंद होता है इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तन्पान करा रही हैं विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद